तो ये देखिए हमारा चावल और दाल का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो गया है।
Nice.
तो ऐसे ही नाश्ता बनाने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि एक भी स्टेप आप मिस ना करें।
ओके।
नमस्कार दोस्तों, Apni Rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम दाल और चावल से बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनाएंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं।
ये हमारा चना दाल और चावल है। तो हमने इस कटोरी से एक कटोरी चावल और आधा कटोरी दाल दो घंटा पहले हमने भिगो दिए थे और ये अच्छे से फूल गया है और इसे हमने दो तीन पानी से धो भी लिया है। तब इसे हम मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। बहुत ही कम पानी डाल के पीसेंगे हम, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो चावल दाल को हमने बारीक पीस लिया है, तो इसे अब हम मिक्सिंग बाउल में पलट लेंगे। देखिए कितना चिकना पीस के तैयार हुआ है। और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे। हमारे घर में लोग सेंधा नमक खाते हैं, इसलिए ये लाल लग रहा होगा। और सबको मिक्स करके ढक के रख देंगे इसे। और एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेंगे हम, इसमें हम कुछ सब्जियां डालेंगे। ये हमने गाजर लिया था, बारीक बारीक इसे हमने काट लिया है। ये शिमला मिर्च, इसे भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। बड़े साइज का प्याज है, इसे भी हमने बारीक बारीक काटा है। और ये धनिया पत्ती है, इसे भी हमने बारीक काट लिया है। तो सबको हम इस बाउल में डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक या स्वाद के अनुसार। एक चम्मच हम डालेंगे इसमें चाट मसाला, एक चम्मच डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच डाल देंगे हम कसूरी मेथी। और सबको मिक्स कर लेंगे। तो सारी सब्जियों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमने तवा भी गर्म कर लिया है। तो इसमें हम एक चम्मच पहले तेल डालेंगे। तेल गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सफ़ेद तिल और थोड़ा सा काला सरसों। इसे चटकने देंगे। तिल और सरसों अच्छे से चटक गया है तो इसमें अब हम डालेंगे जो हमने चावल और दाल पीस के रखा था ये, और इसी के ऊपर से हम डाल देंगे सब्जी जो हमने सब्जियां मिक्स करके रखा था ना वो।
इसे हम ढक देंगे। तो एक तरफ से ये सिक गया है, इसे हम दूसरी तरफ पलट लेंगे। इसे फिर से हम वापस ढक देंगे।
Five minutes later.
तो ये दूसरी तरफ से भी सिक के तैयार हो गया है। तो इसे अब प्लेट में निकालेंगे हम। इसे बनाने में हमें छः मिनट का समय लगा है। इसी तरह हम बाकी सबको बना लेंगे। तो हमारा चावल और दाल का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो गया है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।